So guys, आज का इस सेशन airforce Y group के सभी एस्पिरेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, स्पेशली उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो फर्स्ट टाइम इस एग्जाम में अपीयर होने जा रहे हैं। Because आज मैं आपको Airforce Y Group के लिए कुछ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताने वाला हूं जहां से आपके क्वेश्चंस डेफिनेटली बनते हैं। यानी अगर आप अभी बचे हुए टाइम में सिर्फ इन टॉपिक्स को भी कर लेते हैं then काफ़ी अच्छे स्कोर आप एग्जाम में कर पाएंगे। सो बेसिकली आज के सेशन में हम सबसे पहले कवर करेंगे Airforce Y Group के लिए इंग्लिश के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, then reasoning के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, मैथ्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एंड जीके जीएस के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। Because आप जानते हो आपका वाई ग्रुप का जो एग्जाम पेपर है ये दो सेक्शंस में डिवाइडेड होता है, section one English and section two रागा। और अगर मैं बात करता हूँ पर्टिकुलरली रागा सेक्शन की तो इसका काफ़ी वास्ट सिलेबस आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले रीजनिंग, फिर मैथ्स, और अगर जीए की बात की जाए तो इसके अंदर history, geography, civics, general science, current affairs and computer operations. So सबसे पहले तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक जीएस पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है, आप अब स्टार्ट करने जा रहे हैं, then बिल्कुल भी ये गलती मत कीजिएगा। जीएस अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा then अभी इसको पढ़ने का टाइम नहीं है। आपके एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ 12 से 15 दिन बचे हैं। सो जीएस अभी आप ना पढ़ें तो बेहतर होगा। बाकी क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, चैप्टर्स हैं, वो मैं आगे आपको बता दूंगा। सिर्फ उन्हें अगर आप कवर कर लेते हैं then आपका काम हो जाएगा। बट उससे पहले बात कर लेते हैं इंग्लिश के अंदर कौन-कौन से हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपकी Airforce Y Group के लिए। सो, सबसे पहले आपको पढ़ लेना है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस। इसके अंदर आपका ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है simple, compound and complex sentences का, या फिर हो सकता है आपका अफर्मेटिव सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस या फिर इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस का। सो, आपको ये एक दूसरे में कैसे ट्रांसफॉर्म करना है, इनको कैसे इंटरचेंज इनको करना है, ये आना चाहिए। Then next आता है वर्ड फॉर्मेशन। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर बार क्वेश्चन देखा गया है। और यहाँ पर होता क्या है, आपको एक वर्ड दे देगा, मान लीजिए कोई नाउन आपको दे दी, बोलेगा इसकी वर्ब फॉर्म बताइए या फिर बोलेगा इसका एडजेक्टिव फॉर्म बताइए। इस पर मैंने दो सेशंस लिए हुए हैं, जाकर ज़रूर चेक कर लेना। उसके बाद नेक्स्ट आता है एडवर्ब। एडवर्ब से क्वेश्चन ज़रूर बनता है, सो अभी अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो एडवर्ब ज़रूर पढ़ लेना। उसके अलावा प्रेपोजिशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और प्रेपोजिशन के अंदर भी सिर्फ और सिर्फ फिक्स्ड प्रपोजिशन यानी जो फ्रेजल वर्ब्स हैं वो आपको पढ़ लेनी है। Then jumbled sentences, जो पी क्यू आर एस वाला आपका क्वेश्चन होता है वो ज़रूर आएगा। Then article से क्वेश्चन ज़रूर बनता है। इसके अलावा इंग्लिश के अंदर आपको नरेशन एंड वॉइस ज़रूर पढ़ लेना है, एक एक क्वेश्चन यहाँ से ज़रूर बनेगा। ये बात हुई इंग्लिश की। इसके बाद नेक्स्ट डिस्कस करते हैं रागा सेक्शन को। जैसा कि मैंने कहा रागा के अंदर आता है reasoning, maths and general awareness. तो सबसे पहले रीजनिंग की बात करते हैं। रीजनिंग के अंदर आपको पढ़ लेना है सीरीज़, और जब मैं सीरीज़ बोल रहा हूँ तो इसके अंदर नंबर सीरीज़ आएगा, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ आएगा।
Then human relation या फिर बोलिए ब्लड रिलेशन, वहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा। और नॉन वर्बल रीजनिंग, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अराउंड पाँच क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। नॉन वर्बल रीजनिंग का मतलब है फिगर वाले क्वेश्चन। सो यहाँ से पाँच क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आते हैं, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर से कर लीजिएगा। फिर आपका आता है distance and direction sense test, यानी आपने एक दिशा में चलना स्टार्ट किया, फिर लेफ्ट आप मुड़े, फिर राइट मुड़े, तो बताइए अब आप स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में खड़े हैं, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। उसके अलावा टॉलेस्ट यंगेस्ट रिलेशन, यानी राम सीता से बड़ा है, सीता गीता से छोटी है, तो बताइए सबसे छोटा कौन है, इस टाइप के क्वेश्चंस। Then analogy से क्वेश्चन बनेगा, ऑड वन आउट से क्वेश्चन बनेगा। इसके बाद बात करते हैं मैथ्स सेक्शन की, तो सबसे पहले आपको एवरेज पढ़ लेना है और यहाँ से देखिए इसको बिल्कुल हल्के में मत लेना, एवरेज से काफ़ी सही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं, सो इसको ज़रूर पढ़ना। हाँ, मैं ये भी नहीं कह रहा आपको एसएससी सीजीएल लेवल का पढ़ना है, नहीं, ज़्यादा हार्ड लेवल नहीं आता, बट हल्के में ज़्यादा मत ले लेना। उसके अलावा परसेंटेज आपको कर लेना है, परसेंटेज के साथ ही प्रॉफिट एंड लॉस आपका हो जाएगा, रेशियो एंड प्रोपोर्शन भी हो जाएगा, because ये तीनों ही चैप्टर्स लगभग एक दूसरे से रिलेटेड हैं। सो तीनों को आप पढ़ लेंगे तो काफ़ी अच्छा स्कोर आपका हो जाएगा। उसके बाद सिंपल ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री के अंदर क्या होगा आपका, सिंपल से जो आपके डिग्री वाले क्वेश्चन है वो बन जाएंगे, या फिर बोलेगा कि अगर साइन थीटा की वैल्यू वन बाई टू है तो बताइए कोस थीटा की वैल्यू क्या होगी, इस टाइप के क्वेश्चंस। Then mensuration आपको कर लेना है। मेंसुरेशन काफ़ी बड़ा चैप्टर है, बट यहाँ से एक क्वेश्चन कंफर्म है, आएगा ही आएगा। पिछली बार अगर आप देखें तो कोन से एक क्वेश्चन आया था, सो इस बार भी आपको इसी तरीके से प्रिपेयर करना है मेंसुरेशन को। उसके अलावा सिंप्लीफिकेशन बिल्कुल ईजी आता है, बोर्ड मास अगर आपको आता है तो आप उसको आसानी से कर पाएंगे। इसके बाद अगर बात की जाए जी के जी एस की, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर पढ़ लेना है इंपॉर्टेंट डेज एंड डेट्स। यहाँ से हर बार एक क्वेश्चन देखा गया है, आपसे पूछ लेगा बताइए नेवी डे कब मनाया जाता है, बताइए airforce डे कब मनाया जाता है। उसके अलावा जो आपके स्पोर्ट्स में अभी करंट में अवार्ड्स या फिर ट्रॉफीज़ दिए गए हैं, कोई भी अगर इंपॉर्टेंट है तो उसको ज़रूर ध्यान रखिएगा, कौन सा अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है और ये किस फेमस पर्सनालिटी को दिया गया है। उसके बाद बुक्स एंड ऑथर्स से क्वेश्चन बन जाता है। बुक्स एंड ऑथर्स में अभी अगर किसी की बुक को कोई अवार्ड मिला है करंट में तो उसको ज़रूर पढ़िएगा। बाकी जो आपके स्टैटिक जीके के अंदर बुक्स एंड ऑथर्स हैं उसके अंदर आप ये कालिदास वगैरह जो हैं इनकी बुक्स को ज़रूर एक बार देख लीजिएगा। देन मिलिट्री एक्सरसाइजेज अभी जो हो रही हैं मैं आपको कम्युनिटी टैब में भी शेयर करता रहता हूँ। जो अभी इंडियन नेवी और airforce ने मिलकर एक एक्सरसाइज की थी, मिलिट्री एक्सरसाइज, तो इसी तरीके की जो एक्सरसाइज हुई हैं अभी पिछले चार पाँच महीने में उनको आप ज़रूर से देख लें। देन करंट इवेंट्स पर आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना। और स्टैटिक जीके की अगर मैं बात करूं तो अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा तो सिर्फ और सिर्फ आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ सकते हो, या फिर गांधीयन इरा जो है, जो गांधी जी से रिलेटेड है हिस्ट्री, उसको आप पढ़ लेना, आपका काम हो जाएगा, सिलेक्शन गारंटेड मेरी तरफ से।
सो ये हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। अगर आप सिर्फ इन टॉपिक्स को कर लेते हैं बचे हुए 12 से 15 दिनों में तो आप काफ़ी ईजीली एक अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और 12 से 15 दिन अनफ हैं इस पूरे सिलेबस को कवर करने के लिए अगर आप रेगुलर बेसिस पर करते हैं। बाकी प्रैक्टिस अपनी कंटिन्यू रखिए, मॉक्स वगैरह लगाइए, किसी भी ऐप पर आप लगा सकते हैं, परीक्षा ऐप पर लगाइए, कोड यूज़ कर लेना, 50% डिस्काउंट मिल जाएगा। टेस्ट बुक ऐप पर आप लगा सकते हो, यहाँ पर कैसे फ्री में आपको 1 मंथ सब्सक्रिप्शन लेना है ये मैंने बताया हुआ है, या फिर और कोई ऐप अगर आप चाहें तो उस पर भी आप मॉक्स लगा सकते हैं। बट मेन चीज़ ये है कि मॉक्स ज़रूर लगाइए ताकि आपकी प्रैक्टिस एग्ज़ाम को लेकर बनी रहे, आप उसके हैबिचुअल हो जाएं।